हेलो दोस्तो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत आप सभी गच्छी टिपस योटूब जेनल में दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा रिष्टे आने के उपाई विवाहे में अगर रुकाउटे आ रही है तो उसका किस प्रकार से अंत होगा इसके बारे में जानेंगे आप इस वीडियो को सुरू से अंत तक पूरा सुनें ताकि आपको पूरी जनकारी प्राप्त उसके शादी में रुकाउटें कई कारणों से आ सकती है जब समय पर लड़के-लड़के की शादी नहीं होती है तो आसपास के लोग तरह तरह की बातें करने लगते हैं लोग उनमें कई तरह की कम्या ढूंड कर उनकी बुराईयां शुरू कर देते हैं रिस्ते नहीं आने के एक बड़ी वज़य ये हो सकती है कि आप सिक्षित नहीं है आस के समय में सबी लोगों को चाहिए कि वेक्ति अपने पेरों पर खड़ा हुआ हो शाद में सिक्षित भी हो शिक्षित और सफल होने के बावजूद भी कुछ लोगों के रिस्ते नहीं बनते हैं तो इसके लिए मैं आपको उपाई भी बताऊंगा कि आप कौन सा उपाई कर सकते हैं जो अपतिस सास्तर में कुछ उपाई बताई गए हैं जो करने चाहिए लेकिन सबसे पहले जानते हैं रिस्ते नहीं आने का आखिर कारण क्या है और रिस्ते आते भी हैं तो बात नहीं बनती है बात कटो जाती है तो इसके पीछे आखिर कारण क्या है बारत में ज़्यदतर सादियां 120 से 30 वर्स की उमर में होती है जब व्यक्ति 30 की उमर पार कर जाता है तो शादी को लेकर टैंसन होना सब्भाविक बात है हर किसी को टैंसन होती है परतेक व्यक्ति को एक जीवन साथी के आउशकता होती है जो बुढ़ापे तक उसका साथ बिना सवारत्य के देश के विवाहे का पवित्र बंधन जीवन की एक नई शुरुआत है चाहे दुख हो या फिर सुख हर परस्तिती में कपल्स एक दूसरे के शाथ खड़े रहे पती पतनी से अच्छा साथी कोई नहीं हो सकता है यही करण है कि एक उमर के पश्यात साथी करना अनिवर्य हो जाता है लेकिन एक अच्छी जोब और वेवशाय होने के बवजूद भी कई लोगों के रिष्टे नहीं बनते हैं और वेक्ति तनाव में आ जाता है कि ऐसा क्यों हो रहा है कई बार ऐसा होता है कि वेक्ति बेरोजगार होता है जिसकी वज़े से उसके रिष्टे नहीं आते हैं और आते भी हैं तो बात नहीं बन पाती है और कई लोग चाते हैं कि वे जिन से शादी कर रहे हैं वो शिक्षित हो आसकल पढ़ाई का बहुज़ध मैतो है सब लोग चाते हैं कि नोकरी पेसे वाला मिले इसलिए ये बी एक कारण हो सकता है इसके अलावा ये सब अगर कारण नहीं है तो एक सबसे बड़ा और सबसे मैतो पुरन कारण ये हो सकता है कि कोई ग्रे दोस हो कोई ग्रे दोस अगर आपकी कुंडली में है तो वो शुब फल आपको नहीं मिलने देता है रिस्ते आते हैं फिर भी बात नहीं बनती है या फिर रिस्ते आते भी नहीं है ये समस्या है वो ग्रे दोस की वज़े से होती है इसके लिए जो तिस सस्तर में कुछ उपाई बताए गई है जो भी उपाई आपको सबसे अथा लगे वो उपाई आप कर सकते हैं सबसे पहला उपाई है सोमवार का वर्त रखने का अगर आप चाहते हैं कि आपका जल्दी से रिस्ता हो जाए और आपके लिए जल्दी से बढ़िया से बढ़िया रिस्ता आना शुरू हो जाए तो आप सोलै शोमवार का वर्त कर सकते हैं दूसरा उपाई है यदि किसी लड़के की शादी में नहीं और ये लड़के के लिए शादी का रिस्ता नहीं आ रहा है तो वो 21 मंगलवार हनमान मंदिर में जाएं, माता सिता और राम के चरणों में शिंदूर रखकर सिगर विवाय के इच्छा वेक्त करें ऐसा करने से उसकी करपा जल्दी प्राप्त होगी और उसके लिए रिस्तियाने सुरू हो जाएंगे तीसरा उपाय है कि अगर किसी कन्या की शादी में देरी हो रही है तो कन्या के हातों से गुरुवार के दिन दान दक्षिना करवानी चाहिए गुरुवार के दिन आप अपने हातों से जो भी कन्या है जिसकी साधी नहीं हो रही है वो अपने हातों से पिल्ली वस्तों का दान करें ऐसा करने से रिस्तों की बाड आने लगेगी यानि इतने ज़्यदा रिस्ते आएंगे कि आप सोच भी नहीं सकेंगे इसके अलावा अगला उपाय है जो लड़का हो या लड़की हो कोई भी कर सकता है और इन बातों का ध्यान भी आपको रखना चाहिए गुरुवार के दिन पीला वस्तर धारन करना चाहिए पीला बोजन करना चाहिए और पीला सनान करना चाहिए पीले कार्थ है कि आप बोजन में हल्दी का उपयोग करें सनान करें तो सनान करने वाले पानी में चुट की ब्रहल्दी मिला लें ऐसा करने से आपको काफी फाइदा मिलेगा इसके अलावा गुरुवार के दिन यानि जिसे हम परस्पतिवार कहते हैं उसके दिन विश्णु बगवान की पुजा करें जल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पिपल की जड़ों में डालें इसके अलावा अगर आपके घर या अंगन या चत पर जो केले का पेड़ होता है वो अगर आपके लगाया हुआ है तो आप उसमें डाल सकते हैं गुरुवार के दिन आपको पिले कपडे धारन करना चाहिए पिला रंग गुरु का परतीक है इस दिन आपको पुजा भी जबाब साम को करें शाम को आपको गही का दिपक जलाना चाहिए तब भी आपको पिला वस्तरी धारन करना है ऐसा लगतार आप कुछ सब्ताय तक करते रहेंगे तो विवाहे में आ रहे ही सारी कि सारी प्रेशनियां दूरो जाएगी और आपके लिए अच्छा सा रिष्टा आजाएगा तो ये कुछ उपाई जो तिस अस्तर में बताए गए है इन में से जो भी आपको ठीक लगे वो आप अपना सकते हैं इसके अलावा फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि ऐसा करने से फाइदा नहीं होगा तो आप किसी जियोतिस से पंडित से मिल सकते हैं वो आपको उपाई और मंतर दोनों बता देगा आपके कुंडली देखेगा और बाद में आपको उपाई सुझाओ करेगा कि आपको ये उपाई करना चाहिए और आपको मंतर भी बताएगा कि आपको इस मंतर का उचारण करना चाहिए ऐसा करने से बहुत सारे लोगों को फाइदा हुआ है तो आपको भी 100% होगा आपको सचे मन से जो भी उपाई आपको बताएगा वो करना होगा अगर आपको जनकारी काम की लगी है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें धन्यवाद